नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के कुम्भ राशि के दिन के राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 4 अप्रैल 2022 सोमवार का दिन है और चैत्र मास शुक्ल पक्ष आज तृतीय तिथि और नक्षत्र आज भरणी। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। आज के सूर्योदय सुबह पाँच बजकर संतावन मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहने वाली है मेष राशि पर और रात्रि साढ़े आठ बजे वृषभ राशि में गोचर कर जाएंगे। आज के जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन होगा शाम तीन बजकर उनसठ मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर तीन मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कुम्भ राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कुम्भ राशि के जातकों आज धोखे से बचें क्योंकि आज के दिन थोड़ा सा भारी है। कुम्भ राशि के जातकों आज लेन देन का मामला किसी से ना करें, किसी को उधार कर्जा ना दें, किसी के बहकावे में आकर कहीं पर भी धन इन्वेस्ट ना करें, वरना कुम्भ राशि के जातकों आज नुकसान हो सकता है, धोखा हो सकता है। आज आपके साथ लिखा पढ़ी के मामले में भी धोखा हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखें। किसी भी कागजात पर दस्तखत ना करें, साइन ना करें जब तक उसे पढ़ लिख कर अच्छी तरह से जांच पड़ताल ना करें। कोर्ट कचहरी के मामलों में भी आज आपको निराशा हाथ लग सकती है और आज गाड़ी वाहन का प्रयोग कम करें, वरना कुम्भ राशि के जातकों चोट चपेट लग सकती है, दुर्घटना होने के योग बन रहे हैं। कुम्भ राशि के जातकों आज खासकर लिखा पढ़ी के मामले में दस्तखत कहीं पर भी ना करें और आज उधार कर्जा किसी को ना दें और आकस्मिक रूप से धन के चक्कर में बिल्कुल ना पड़ें, धोखा हो सकता है। पीठ पीछे कोई आपकी बुराई कर सकता है, कुछ आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकता है। कुम्भ राशि के जातकों इसलिए थोड़ा सा सावधानी बरतें। कुम्भ राशि के जातकों आज करियर में कुछ स्टाफ के साथ मतभेद या फिर आपके जो उच्च अधिकारी हैं उनके साथ अनबन की स्थिति बनेगी। आज आपको उचित फैसला लेने की ज़रूरत है और आज आपके अंदर मन में मानसिक चिंताएं परेशान कर सकती है और इसी कारण से भागदौड़ ज़्यादा करनी पड़ेगी बिजनेस, व्यापार, कारोबार में, जिसकी वजह से स्वास्थ्य पर भी बुरा असर देखने को मिलेगा। स्वास्थ्य का थोड़ा सा खराब होना आपकी चिंता का विषय बन सकता है। कुम्भ राशि के जातकों आज लेन देन बिल्कुल ना करें, किसी भी अजनबी पर भरोसा बिल्कुल ना करें, खासकर रुपए पैसे तो आज किसी को दे ही ना, कोई कितना भी मांगे। और आज धन संपत्ति के मामले में ज़्यादा वृद्धि नहीं होगी, लेकिन रुका हुआ फंसा हुआ सिर्फ आपको पाँच परसेंट मिलेगा। और आज आप ज़्यादा परिश्रम करेंगे, मेहनत करेंगे, तभी ये सफलता मिलेगी। आज रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन में ज़्यादा इन्वेस्ट ना करें, हालांकि पहले से किया हुआ है तो लाभ होगा। कुम्भ राशि के जातकों आज आप अपने घरेलू जीवन में काफ़ी व्यस्त रहेंगे, किसी बात को लेकर अनबन की स्थिति बन सकती है, घर परिवार में कुछ मतभेद हो सकते हैं पैतृक संपत्ति धन को लेकर। आज आपके घर में हालांकि कोई शुभ मंगल कार्य होंगे, चूँकि इसमें चैत्र और नवरात्रि चल रही है इसलिए शुभ मंगल कार्य होंगे। चूँकि माता दुर्गा के आज चंद्र घंटा के दिन है, तीसरा दिन है, इसलिए माँ दुर्गा की पूजा आराधना करके दिन की शुरुआत करें। उन्हें लाल पुष्प, लाल फल और पीले लाल फल और लाल वस्त्र अर्पित करें। गुड़ घी का और मिश्री का भोग लगाएं तो लाभ होगा। कुम्भ राशि के को इसमें धर्म कर्म के कार्यों में धन खर्च कर सकते हैं, धार्मिक कार्यों में व्यस्त रहेंगे और खासकर संतान की परेशानी से भी कुछ परेशान हो सकते हैं और उचित कहना ना माने, जीवन साथी से के साथ मतभेद हो सकते हैं और आज प्रेम जीवन में भी किसी बात को लेकर अनबन या फिर दूरियां बढ़ सकती है। पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में जितना फोकस करेंगे उतना अच्छा रहेगा। तो कुंभ राशि को आज ध्यान दें और आज फोकस करें। आज अपने स्वास्थ्य का भी विशेष रूप से ध्यान रखें। स्वास्थ्य को लेकर कोई भी लापरवाही ना करें। स्वास्थ्य के बिगड़ने का चिंता आपको परेशान कर सकती है। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर सफ़ेद और भाग्य साथ निभा आपका तकरीबन सिक्सटी नाइन परसेंट। दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय श्री।